नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हाँ, पेट को सुबह के समय में साफ करने का बेहतरीन तरीका जो कभी भी नहीं सुना होगा आपने, जिन्होंने अपनाया उनको फायदा जरूर हुआ। क्या आप जानते हो कि वर्तमान के समय में जितनी भी परेशानियां एवं बीमारियां हो रही हैं उनमें से 90 प्रतिशत सिर्फ हमारे पेट के साफ नहीं रहने के कारण होती हैं। मतलब कि आधी से ज़्यादा बीमारी का कारण मात्र पेट है। लेकिन अगर इसी को साफ रखा जाए तो मानो कि सभी तकलीफें दूर हो जाएंगी। आज के इस दौर में व्यस्त जीवन शैली और खान पान की गलत आदतों के कारण कई लोग पेट से संबंधित किसी न किसी रोग से पीड़ित रहते हैं, जैसे पेट में गैस बनना, एसिडिटी, पेट में दर्द और जलन होना। इन सब के अतिरिक्त और एक परेशानी है जिससे कई लोग परेशान रहते हैं, वो है पेट सही से साफ न होना, जो कब्ज का रोग कहलाता है। सुबह सवेरे अच्छे से पेट साफ होना हेल्दी होने की सबसे बड़ी निशानी है, लेकिन समय के साथ इंसान की हर बात बदलती जा रही है। फिर चाहे सोना, उठना, बैठना, बात यहाँ तक कि खान पान भी काफ़ी बदल सा गया है। समय की कमी कहें या व्यस्तता, हम अपने खान पान का ध्यान नहीं रख पाते हैं, जिस वजह से अपच की समस्या होने लगती है। हमारा पेट सही ढंग से साफ नहीं हो पाता है, जो शरीर के लिए बहुत ही हानिकारक होता है। इस वजह से जलन या डकार जैसी समस्याएं होती हैं। दरअसल आज हम आपको पेट साफ करने के घरेलू उपाय बताने जा रहे हैं। बता दें कि कुछ ऐसे घरेलू नुस्खे बता रहे हैं जिसके उपयोग से आप अपच जैसी समस्या से निजात पा सकते हैं। आज आपको एक ऐसा तरीका बताएंगे जिससे आप अपने पेट को सुबह के समय पूरी तरह से साफ कर सकते हैं, जिसके फायदे भी काफ़ी चौंकाने वाले मिलेंगे आपको, जो कि सुन लीजिए कैसे हैं। सबसे पहले गैस की दिक्कत से छुटकारा, जी हाँ। दूसरी, किडनी की समस्या दूर होती है, पाचन तंत्र मजबूत होता है। यह तीन फायदे तो लोगों की सामान्य बीमारी है जो हम आपको बता रहे हैं, लेकिन इससे भी ज़्यादा लाभ इस उपाय से मिलने लगते हैं। तो चलिए जानते हैं कि कैसे पेट को साफ रखा जाए। पेट को साफ रखने का चमत्कारी उपाय, थोड़ा सा गर्म पानी। जी हाँ, सुबह के समय में पेट को साफ करने के लिए गुनगुने पानी को पी लें और उसके साथ थोड़ी देर चहल पहल कर लें, यानी कि चल लें, टहल लें। करने से पेट एकदम साफ हो जाएगा। इसके अलावा अलसी के बीज, अलसी के बीजों में काफ़ी मात्रा में पोषक तत्व होते हैं, इसीलिए रात को सोने से पहले दूध के साथ एक चम्मच अलसी का सेवन करें, जिससे सुबह पेट साफ हो जाएगा। इसके अतिरिक्त दूध के साथ आंवले का सेवन करने से भी पेट स्वस्थ होता है। पेट की सफाई, पेट में गैस बनना, एसिडिटी, पेट में दर्द और जलन के अन्य रामबाण उपाय भी जान लीजिए। शहद रात को सोने से पहले एक चम्मच शहद के हल्के गर्म पानी में मिला करके पीने से अगली सुबह पेट साफ हो जाता है। पेट साफ करने में अरंडी का तेल रामबाण होता है। जी हाँ, रात को सोने से पहले थोड़ा अरंडी के तेल को एक गिलास हल्के गर्म दूध में मिला करके पीने से अगली सुबह पेट आसानी से साफ हो जाता है।
नींबू का रस, शहद और काला नमक। सुबह खाली पेट नींबू का रस, एक चम्मच शहद और थोड़ा काला नमक एक गिलास गुनगुने पानी में मिला करके सेवन करने से पेट भी अच्छी तरीके से साफ हो जाता है। नारियल पानी। नारियल पानी भी पेट साफ करने में रामबाण है। रोजाना नारियल पानी सुबह खाली पेट पीने से पेट साफ होता है। अलसी के बीज और दूध। अलसी के बीज एक गिलास हल्के गर्म दूध के साथ रात को सेवन करने से सुबह पेट बड़ी आसानी से साफ हो जाता है। आंवला पाउडर। आंवला पाउडर के सेवन से अपच की समस्या को ख़त्म किया जा सकता है। रोज़ रात को सोने से पहले एक चम्मच आंवला पाउडर का सेवन आपके लिए बहुत ही ज़्यादा लाभकारी साबित हो सकता है। सौंफ, जी हाँ, सौंफ खाने से गैस और पेट में जलन जैसी समस्याओं से निजात मिलती है। इसीलिए जब कभी भी खाएं, खाने के बाद सौंफ अवश्य खानी चाहिए। इलायची, कई बार ऐसा होता है कि हम न चाहते हुए भी ज़्यादा खाना खा लेते हैं, तो जब कभी भी ऐसा हो छोटी इलायची चबा लें। इलायची में पाचन क्षमता काफ़ी अधिक मात्रा में होती है। ये वाष्पशील तेल एवं पाचन विकार को दूर करने में सक्षम है। इससे आप थोड़ी ही देर में खुद को हल्का महसूस करेंगे। इलायची के सेवन से बदहजमी से भी छुटकारा मिलता है, लेकिन ध्यान रखें गर्भवती महिलाएं इलायची का ज़्यादा सेवन नहीं करें क्योंकि इससे गर्भपात होने का खतरा होता है, तो इस बात का खासा ख्याल रखें। तो ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ते हैं एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।